हेलो दोस्तों, welcome to your own channel Tattoo Think Exam Thinkers. हम बात करने वाले हैं आज reasoning के एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक पासा पर, और इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे पासे से संबंधित विभिन्न तरह के प्रश्नों को हम हल कर सकते हैं। बीच के वीडियो के बीच में हम जो है एक ट्रिक भी सीखेंगे जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा एग्ज़ाम में, ये हमारा वादा है आपसे। और साथ में हम जो ये प्रैक्टिस सेट इस वीडियो में आपको जो मिलेगी उसको करके निश्चित रूप से आप पासे से संबंधित प्रश्नों में आप सफलता प्राप्त करने जा रहे हैं। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, और आपको अगर बहुत थोड़ा सा भी लाभ होता है इससे तो दूसरे लोगों से शेयर भी कीजिए। तो let's begin with the video. पासे से संबंधित प्रैक्टिस मटेरियल आप हमारे व्हाट्सएप नंबर से भी प्राप्त कर सकते हैं और इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, आप वहां से भी इसको प्राप्त कर सकते हैं। इसमें, आ, कई सारी कंडीशंस हैं। तो पहली कंडीशन ये हो सकती है इसमें कि इसमें प्रत्येक सतह से चार सतहें जुड़ी हुई होती हैं और जो सतह जुड़ी या संलग्न नहीं होती उसे विपरीत सतह कहते हैं हम। तो इसको एक उदाहरण से समझते हैं हम। उदाहरण एक जो है या क्या स्टेट कर रहा है, नीचे एक पासे की चार स्थितियाँ दी गई हैं, पासे पर एक से लेकर छः तक अंकित है, सतह चार, पाँच और छः के विपरीत सतहों को ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम चित्र में देख सकते हैं कि ये आपकी सतह है जिसमें ये वाला आपका पहला डाइस है, ये तीन सतहों को दिखा रहा है, एक, दो, चार। ऐसे ही दूसरा जो आपका डाइस है वह किन सतहों को दिखा रहा है, एक, चार, पाँच को। इसी तरीके से तीसरा है आपका और चौथा। तो ये चार डाइस हैं और यहाँ पर हमें ये ज्ञात करना है कि चार, पाँच और छः के विपरीत सतहों को ज्ञात करना है। तो जब प्रैक्टिस हमें होती है तो हम इस चीज़ को बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। तो चलिए इसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। तो ये सॉल्यूशन में इसमें हम बात कर रहे हैं तो ये हमने चारों पार्ट हमने यहाँ दिखा रखे हैं, मेंशन कर रखे हैं। अब यहाँ पर होता क्या है देखिए, जैसे ये चार है, यहाँ पर अगर हम चार को बात करें तो चार देखिए यहाँ पर भी है, इस पहले भाग में भी है, दूसरे भाग में भी चार है, और हम बात करें तो चौथे भाग में भी यहाँ पर चार है। देखिए तो इन चार भागों भागों को अगर हम देखें तो यहाँ चार से हम देख रहे हैं कि चार के साथ एक जुड़ा हुआ है, तो ये संलग्न सतह है, इसकी संलग्न फलक जैसे कहते हैं या, या संलग्न फेस कह सकते हैं, अल्टरनेट फेस। ये टू है यहाँ पर पहले पार्ट में, तो फोर के साथ साथ क्या है, वन और टू यहाँ पर कनेक्ट हैं। ऐसे या दूसरे फिगर की हम बात करें, दूसरे डाइस की फिगर की बात करें तो चार के साथ आपका क्या है, वन कनेक्ट है और फाइव कनेक्ट है। ऐसे ही चौथे पार्ट में अगर हम देखें, चौथे पासे के व्यू में, तो इसमें पाँच यहाँ पर कनेक्ट है और यहाँ छः कनेक्ट है। तो अगर हम इस तरीके से फिगर आउट करें तो चार के साथ क्या क्या कनेक्ट है, देखिए पहला, दूसरा और चौथे फिगर को देखकर ये हम देख सकते हैं कि चार के साथ दो कनेक्ट है, एक कनेक्ट है, पाँच कनेक्ट है और छः कनेक्ट है। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं, अगर हम काउंटिंग करें तो वन हो गया, टू हो गया, थ्री मिसिंग है देखिए, फिर फोर ये हो गया, फाइव ये, फोर ये है आपका, फाइव ये है और सिक्स ये है। तो हम देख रहे हैं कि फोर के साथ जो है ये सारे फिगर्स जो हैं ये कनेक्ट हैं, बट थ्री ही केवल ऐसा फिगर है या थ्री ही ऐसा एक डिजिट है जो उससे कनेक्ट नहीं है। तो यहाँ हम सीधे सीधे कह सकते हैं क्योंकि फोर के साथ वो संलग्न सतह नहीं है, इसलिए चार के विपरीत सतह है तीन। तो देखिए हमने चार के विपरीत सतह हमने ज्ञात कर ली। इसी तरीके से अगर हम पाँच की बात करें तो पाँच हम देख रहे हैं कि पाँच जो है वह आपका दूसरे, तीसरे और चौथे भाग में है। तो दूसरे भाग में देखिए यहाँ पर पाँच है और आपका तीसरे फिगर में जो है पाँच ये है और छठे फिगर में पाँच ये है आपका। तो देखिए यहाँ पर दूसरे फिगर की हम बात करें तो दूसरे फिगर से क्लियर है कि दो पाँच के साथ जो है आपका एक और चार कनेक्ट है। ऐसे ही तीसरे में जो है वह पाँच के साथ छः और तीन कनेक्ट हैं। ऐसे ही यहाँ चौथे फिगर में पाँच के साथ क्या है, फोर और सिक्स कनेक्ट है। तो यहाँ पर देखिए अगर हम कंक्लूजन निकालें यहाँ पर तो फाइव के साथ आपका क्या क्या है, फोर, वन, थ्री और सिक्स यहाँ पर कनेक्ट है। तो अगर हम काउंटिंग में यहाँ देखते हैं कि कौन सा नंबर मिसिंग है, तो हम यहाँ देख रहे हैं कि वन है यहाँ पर, टू मिसिंग है, फिर थ्री है, फोर है, फाइव तो है ही यहाँ पर और सिक्स ही है। तो हम देख रहे हैं कि सतह दो जो है वो पाँच से जुड़ी हुई नहीं है। तो पाँच के विपरीत सतह क्या हो गई, दो हो गई। तो देखिए किसी भी डाइस में या पासे में जो है वह छः सतहें होती हैं और छः सतहों में से क्या होता है, अगर हम जोड़ों की बात करें तो विपरीत सतहें होती हैं तीन। तो हमने देख लिया कि चार के विपरीत सतह क्या है, चार के विपरीत है आपका तीन, पाँच के विपरीत क्या है, दो है। तो हमें विपरीत सतहों का दो जोड़ा हमें मिल चुका है यहाँ पर। तो अगर हमें तीसरा हमें फाइंड करना था, हमें चार के विपरीत सतह फाइंड करनी थी, वो हमने ज्ञात कर ली, चार के विपरीत तीन है। पाँच के विपरीत हमने ज्ञात करना था तो पाँच के विपरीत क्या है आपकी सतह दो है। तो ऑटोमेटिकली जो है वो जो तो तीसरा आपका जो जोड़ा बचता है वो क्या है, तो छः के विपरीत सतह क्या है, एक है। तो इस तरीके से हमने क्या किया, हमने फिगर आउट कर लिया सभी। तो इस तरह के क्वेश्चंस में ये ध्यान रखना हुआ, इससे थोड़ा सा आपको इस तरीके से आप करते हैं तो आपको थोड़ा सा ईजी होगा समझने में। चलिए आगे बढ़ते हैं कि और क्या कंडीशंस हो सकती हैं इसमें। अगला उदाहरण है, नीचे एक पासे की चार स्थितियाँ दी गई हैं, ये एक पासे की चार स्थितियाँ दी गई हैं और सतह छः के विपरीत हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आ, पूछा भी गया है आईएएस के एग्ज़ाम में। अब चलिए इसको देखते हैं। हमें ज्ञात क्या करना है कि सतह छः के विपरीत सतह जो है वह कौन सी होगी। तो देखिए छः आपका ये है छः के विपरीत आपके कौन कौन सी सतहें हैं? आ, वो सॉरी छः के आ, साथ जुड़ी हुई सतहें कौन सी हैं? तीन है और दो है। यहाँ पर हम छः देख रहे हैं, छः के साथ जुड़े हुए संख्याएँ क्या हैं? दो और चार हैं। यहाँ पर छः के साथ हम देख रहे हैं कि छः के साथ क्या जुड़ा हुआ है, पाँच है और चार, चार और पाँच जुड़े हुए हैं। तो हम यहाँ पर अगर हम देखें तो देखिए छः के साथ क्या क्या जुड़ा हुआ है। छः के साथ आपका जो है <clears throat> इसको भी हम देखते हैं। यहाँ पर <clears throat> छः है, छः के साथ यहाँ पर हम फर्स्ट पार्ट में, सेकंड पार्ट में और थर्ड पार्ट में अगर हम देखते हैं तो छः यहाँ पर हैं सभी जगहों पर। यहाँ पर छः है, ये छः है आपका और ये आपका छः है। तो इसमें क्या क्या है देखिए, छः के साथ साथ अगर हम यहाँ फाइंड करें तो हम देखते हैं कि छः के साथ आपका तीन जुड़ा हुआ है, छः के साथ आपका दो जुड़ा हुआ है पहले फिगर से। इसी के साथ साथ क्या है, छः के साथ अगर हम देखें दूसरे फिगर में, दूसरे फिगर में तो छः के साथ क्या है, दो तो ऑलरेडी जुड़ा हुआ है और चार भी जुड़ा हुआ है, तो ये चार आपका जुड़ा हुआ है। तीसरे फिगर में हम देखें तो चार पहले से जुड़ा हुआ है, पाँचवा आपका जुड़ा हुआ है यहाँ पर। तो अगर हम काउंटिंग करते हैं तो काउंटिंग में क्या है, हम देखते हैं कि फर्स्ट नंबर मिसिंग है, तो दो तो है ही यहाँ पर, तीन है यहाँ पर, चार है, पाँच है और छठा तो ये खुद है ही। तो इसका हम इसके साथ हम क्या देख रहे हैं, इस ओवरऑल हमने क्या देखा कि सतह एक जो है वो छः से नहीं जुड़ी हुई है, तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि छः के विपरीत सतह क्या है, एक है। तो इसके लिए अभ्यास की ज़रूरत है। तो ये पासे का एक रूप हो गया जिसमें इस तरह के प्रश्न आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं कि और किस तरह के पासे से संबंधित प्रश्न आते हैं। तो एक और यहाँ पर उदाहरण हम देख लेते हैं। नीचे एक पासे की कुछ स्थितियाँ दी हुई हैं, यह प्रश्न में स्पष्ट है। देखिए यहाँ चार भाग दिए हैं और यहाँ पर हमें विकल्प भी दे रखा है कि चार के विपरीत सतह को ज्ञात करना है। चार के विपरीत सतह ए में छः है, बी में एक है, सी में पाँच है या डी में के अनुसार दो है। तो चलिए इसके सॉल्यूशन को भी देखते हैं। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि छः के विपरीत हमें ज्ञात करना है, तो ये थोड़ा सा आपका क्या है, हमारे लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग हो जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर देखते हैं हम, अगर हम दूसरे और तीसरे आ, ये जो प्रश्न है वो पिछले दो प्रश्नों से थोड़ा सा अलग है। तो दूसरे और तीसरे भाग में हम देख रहे हैं कि चार के साथ साथ हमें हमें क्या ज्ञात करना है। देखिए चार के विपरीत सतह हमें ज्ञात करनी है। तो चार जहाँ जहाँ जिस जिस डाइस में जिस जिस पासे में चार है, पहले उनको हम देख लेते हैं कि चार के साथ संलग्न फलक कौन कौन से हैं। तो हम देख रहे हैं कि दूसरे भाग में देख सकते हैं कि चार के साथ तीन जुड़ा हुआ है, चार के साथ पाँच जुड़ा हुआ है, चार के साथ फिर से यहाँ तीन जुड़ा हुआ है और चार के साथ यहाँ दो जुड़ा हुआ है। तो क्लियरली हम देख सकते हैं कि चार के साथ यहाँ पर तीन नंबर्स जो हैं टू, थ्री और फाइव, ये आपके क्या हैं, चार के साथ जुड़े हुए हैं। तो अब बात आती है कि चार के साथ अगर हम काउंटिंग शुरू से करें, क्योंकि पासे में एक से लेकर छः तक नंबर होंगे, तो उसमें हम देख रहे हैं अगर काउंटिंग से शुरू करें तो टू है हमारे साथ, वन मिसिंग है, थ्री है, फिर फोर है, फाइव है। तो चार के अलावा यहाँ पर जो चार है वो किन किन फलकों से कनेक्ट है, टू, थ्री, फोर तो खुद है ही और फाइव है। तो चार के विपरीत अब दो हमारे पास फिगर हो सकते हैं, या तो एक होगा या फिर छः होगा। अब देखिए हम यहाँ पर श्योर नहीं हो सकते केवल इसी बेसिस पर कि एक या छः है, क्योंकि देखिए तुक्का तो हमें लगाना नहीं है, हमने सटीक काम करना है। तो आगे हम इसके लिए क्या करते हैं, एक और थोड़ा सा यहाँ पर हम ध्यान देंगे। हम देख रहे हैं यहाँ पर इन चारों पार्ट्स में, चारों भागों में हम देख रहे हैं कि थ्री जो है वो कॉमन है। थ्री देखिए यहाँ पर भी है, थ्री यहाँ पर भी है, थ्री जो है आपका इसमें भी है, इस पार्ट में भी और इसमें भी है आपका। चलिए मैं इसको थोड़ा सा पहले क्लियर कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा हमें समझने में आसानी हो जाए। चलिए इसको देखते हैं। देखिए तीन के लिए हम देख रहे हैं, यहाँ पर हम देखने जा रहे हैं कि तीन हम देख रहे हैं कि पहले वाले पार्ट में भी है, दूसरे पार्ट में भी है, तीसरे में भी है, तीसरे फिगर में और चौथे फिगर में भी है। तो हम यहाँ के तीन को देख रहे हैं, तो तीन के साथ हम पहले पार्ट से हम देख सकते हैं कि तीन के साथ वन और फाइव कनेक्ट है। देखिए वन है कनेक्ट है और फाइव कनेक्ट है। दूसरे अगर हम पार्ट की बात करें तो थ्री के साथ फोर और फाइव कनेक्ट है, तो फोर कनेक्ट है, फाइव ऑलरेडी हम काउंट हो चुके हैं तो उसको हम काउंट नहीं करते। तीसरे पार्ट में हम देखते हैं कि थ्री के साथ फोर और टू कनेक्ट है, तो देखिए फोर आपका ये है ही, टू ये कनेक्ट हो गया। और फोर्थ फिगर में हम देखें तो वन और टू यहाँ पर दिखा रखा है, तो वन और टू हम ऑलरेडी काउंट कर चुके हैं। तो अगर हम सीक्वेंस में देखें इस सभी में तो हमें क्या मिलता है, वन मिल रहा है, टू मिल रहा है, थ्री मिल रहा है, फोर मिल रहा है और फाइव मिल रहा है। तो हमें केवल सिक्स जो नंबर है वो क्या है, मिसिंग है। तो इसका मतलब है थ्री के विपरीत जो फेज में है, विपरीत सतह, वो क्या होगी, छः है। तो अब ये तो देखिए क्लियर हो गया कि तीन के विपरीत छः है। अब अगर हम इस चित्र में देखें, दूसरे भाग में देखें या हम पांचवें तीसरे भाग में देखें, तो हम देख रहे हैं कि तीन और चार जो है आपस में कनेक्ट हैं, तीन और चार आपस में कनेक्ट है, तो ये संलग्न फलक हैं, ठीक है, अल्टरनेट एडजेसेंट एडजेसेंट फेजेस हैं। तो यहाँ पर तीन और चार तो विपरीत हो नहीं सकते, तो तीन के विपरीत जो है वो छः है। तो इसका मतलब है, देखिए इससे पहले हमने यहाँ क्या देखा था कि चार के विपरीत या तो एक होगा या छः होगा, तो छः ऑलरेडी जो है हमारा अब वो क्या है, थ्री के विपरीत है, छः जो है तीन के विपरीत है, तो चार के विपरीत अब क्या रह रह जाता है, केवल एक। अब छः के देखिए यहाँ पर छः चार के विपरीत नहीं है, चार के विपरीत सतह है एक, तो इसका सही विकल्प हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर हमें विकल्प क्या था, बी था पहला विकल्प, सॉरी वन जो है चार के विपरीत जो फलक था वो क्या था, बी ऑप्शन में दे रखा था, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया बी। तो बी आपका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि और डाइस में और किस किस तरह की कंडीशंस आती हैं। तो दूसरी स्थिति आती है एक मानक पासा। देखिए पासे को बनाने का एक स्टैंडर्ड होता है, एक फॉर्मेट होता है, और उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग, उस मानक के अनुसार जो है ज़्यादातर पासे बनाए जाते हैं। तो वो मानक पासा होता क्या है, चलिए इसको समझ लेते हैं। मानक पासे में क्या होता है, देखिए हर पासे में छः सतहें होती हैं। हर पासे में जो है आपकी कुल छः सतहें होती हैं और तीन विपरीत सतहें होती हैं सत सतहों का। और इसमें होता है क्या है कि आ, मानक पासा वो पासा होता है जिसमें विपरीत आ, जो आपके फलक हैं, विपरीत फेसेस हैं, अपोजिट फेसेस हैं, उनका योग क्या होना चाहिए, सात होना चाहिए। तो देखिए एक के विपरीत सतह क्या होगी, छः होगी, क्योंकि तभी उनका योग क्या होगा, सात होगा। ऐसे दो के विपरीत सतह क्या होगी, पाँच होगी, क्योंकि तब तभी टू प्लस फाइव कितना हो सकेगा आपका, सेवन हो सकेगा। ऐसे ही तीसरा जो है हमारा पार्ट है वो थ्री के अपोजिट में क्या होता है, फोर होता है, तभी इनका जो योग है वो क्या होगा, सेवन होगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो स्टैंडर्ड डाइस होता है या मानक पासा होता है उसमें विपरीत जो फेसेस होते हैं, विपरीत विपरीत फलकें होती हैं, उनका योग क्या होता है, हमेशा सात होता है। या फिर अगर इसका विपरीत कहें, इसका विपरीत कहें कि किसी भी दो संलग्न सतहों का योग सात नहीं होना चाहिए, ये एक उसको दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं। तो आइए इससे संबंधित हम प्रश्न को देखते हैं, इसके उदाहरणों को। तो उदाहरण हमारे पास दिया हुआ है, उदाहरण <clears throat> नीचे दिए गए चार पासों में से कौन सा पासा एक मानक पासा हो सकता है। चलिए इस पे इस पे डिस्कस करते हैं, इसी फिगर से ही हम इसको डिस्कस करते हैं। देखिए अभी हमने पीछे डिस्कस किया था कि जो स्टैंडर्ड डाइस होता है, जो एक मानक पासा होता है, उसमें क्या होता है, विपरीत सतहों का जो योग होता है वो कितना होता है, सात होता है। और संलग्न जो आपके एडजेसेंट फेसेस होते हैं, संलग्न भुजाएं जो संलग्न फेसेस हुए, उनका योग सात नहीं होना चाहिए उस स्थिति में। तो यहाँ पर पूछा है हमें कि इन चारों भागों में से कौन सा पासा जो है वो मानक पासा हो सकता है। तो यहाँ देखिए पहले फिगर में हम देखते हैं, हम देख रहे हैं कि यहाँ पर छः और एक जो हैं, छः और एक जो हैं ये चूँकि संलग्न फलक हैं, एडजेसेंट फेसेस हैं, और इनका योग हम देख रहे हैं छः और एक कितना हुआ, सात हुआ। तो ये वाला पासा जो है एक मानक पासा नहीं हो सकता मानक पासा की परिभाषा के अनुसार। ऐसे अगर हम आगे बढ़ें, दूसरे फिगर में देखें, हम देख रहे हैं कि तीन और चार जो हैं वह भी आपके क्या हैं, जो है संलग्न फलक हैं, एडजेसेंट फेसेस हैं, और इनका भी योग चार और तीन का योग कितना आ रहा है, सात आ रहा है। तो यह भी एक मानक पासा नहीं हो सकता। आगे हम देखते हैं आ, सी को देखते हैं कि सी में ऐसा कुछ नहीं है। तीन और एक का हम योग देख रहे हैं, ये क्या है, चार आ रहा है। तो वह हमारी जो मानक, जो स्टैंडर्ड डाइस होती है उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग ये फुलफिल हो रही है कंडीशन। ऐसे ही हम देखें एक और अगर हम पाँच का योग देखते हैं तो ये भी छः है, तो ये सात नहीं है। तो यह एक मानक पासा हो सकता है। पर अपने आंसर से संतुष्ट होने से पहले हम आखिरी जो विकल्प दे रखा है डी, इसको भी देख लेते हैं कि क्या यह मानक पासा तो नहीं है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि दो और पाँच जो है ये दोनों संलग्न फलक हैं और इनका योग कितना है, सात है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि डी भी सही विकल्प नहीं हो सकता है। तो इस आधार पे जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन आता है सी। सी एक मानक पासा हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि और क्या-क्या कंडीशंस इसके अकॉर्डिंग हो सकती हैं और क्या-क्या सिचुएशंस। तो उदाहरण पाँच जो है, तो यहाँ पर नीचे दिए गए पासों में से कौन सा एक पासा मानक पासा नहीं हो सकता है, कह रहा है ये मानक पासा नहीं हो सकता है। तो चलिए इस कंडीशन को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो मानक पासा जो है <clears throat> उसमें हमने कंडीशन देखिए, फिर से मैं रिकॉल कर रहा हूँ कि मानक पासा वो होता है जिसके विपरीत सतहों का जो योग है, विपरीत सतहों के अंकों का योग जो है वो सात होता है, और जो संलग्न सतहें होती हैं उनका योग सात नहीं होना चाहिए। तो चलिए पहले वाले, पहले ए पार्ट से हम इसको देखते हैं। हम देख रहे हैं दो और छः का योग कितना है, आठ है, जो कि सात नहीं है। ऐसे ही दो और तीन का हम योग देख रहे हैं वो कितना है, पाँच है, यह भी सात नहीं है। तो यह एक मानक पासा हो सकता है। अगला अगर हम देखें एक और पाँच है, एक और पाँच हम देख रहे हैं कि यह छः है, तो यह भी सात नहीं है। ऐसे ही हम एक और चार का अगर हम योग देखें तो एक और चार का योग पाँच है, तो यह भी सात नहीं है। तो यह भी एक मानक पासा हो सकता है। हमें ज्ञात करना है कि मानक पासा नहीं है, इसमें से कौन सा नहीं हो सकता है। ऐसे हम देख रहे हैं इस तीसरे भाग में, सी भाग में एक और पाँच का योग जो है वो छः है। ऐसे ही एक और तीन का योग जो है वह कितना है, चार है। तो यह भी एक मानक पासा हो सकता है। अब आगे देखते हैं हम, हम इसको देख लेते हैं कंडीशन को सीधे सीधे, क्योंकि ये देखिए स्पष्ट दिख रहा है तीन और सात जो है और तीन और चार का योग जो है वो सात आ रहा है। तो देखिए मानक पासा की परिभाषा के अनुसार ये एक मानक पासा नहीं हो सकता, क्योंकि संलग्न फलकों का योग सात नहीं होना चाहिए। तो यह सही विकल्प है आपका डी, जो एक मानक पासा नहीं हो सकता है। तो ये जो कंडीशंस थी आपकी स्टैंडर्ड डाइस से थी, मानक पासा से संबंधित थी। तो देखिए आगे की स्थिति देखते हैं हम कि एक पासे से संबंधित और क्या कंडीशन और क्या स्थिति हो सकती है। तो स्थिति तीन अगर हम आते हैं, कंडीशन थ्री की बात करें, जब एक सतह समान हो। इसको समझ लेते हैं थोड़ा। जब एक पासे की कई स्थितियाँ दी गई हों और उनमें किन्हीं दो स्थितियों में एक सतह समान हो या एक पासे की दो स्थितियाँ दी गई हों और उनमें एक सतह समान हो, तो कुल मिलाकर इन दो स्थितियों में आपको पांच सतहें दिखाई देंगी, क्योंकि एक सतह जो है आपको दो बार दिखाई देती है। तो चलिए इसको उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण छः है आपका कि हमें यहाँ पर एक, एक घन दिया हुआ है जिसके फलकों पर एक से छः तक के बिंदु डाले गए हैं। देखिए एक से लेकर छः तक के बिंदु यहाँ डाले गए हैं। नीचे दी गई दो अलग-अलग अवस्थाएं हमें दे रखी हैं, इनका अध्ययन करना है और ज्ञात करना है कि चार बिंदु वाली साइड के दूसरी ओर कितने बिंदु हैं। तो यहाँ पर देखते हैं हम, यहाँ पर दो फिगर देखिए, हमें यहाँ विकल्प भी दे रखा है ए बी सी डी। अब इनमें से देखना है कि कौन सा इसका सही उत्तर होगा कि चार बिंदु के विपरीत कौन सा विकल्प होगा। देखिए तो चलिए इसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। सॉल्यूशन में हम देख रहे हैं कि ये हमने दोनों फिगर बना रखे हैं। तो पहले फिगर में हम देख रहे हैं, पहले चित्र में कि यहाँ पर आपका क्या है, दो बिंदु दिखा रखे हैं, यहाँ चार बिंदु दिखाए हैं, यहाँ पांच बिंदु दिखाए हैं, यहाँ पर एक बिंदु दिखाया है, यहाँ तीन बिंदु दिखाए हैं और यहाँ पांच बिंदु दिखाए हैं। तो हम देख रहे हैं कि इन दोनों फलकों में, दोनों पासों में, दोनों पासों में हम देख रहे हैं कि ये जो पाँच है यह क्या है, एक समान फलक है। तो उसी स्थिति की हम बात कर रहे थे। देखिए फिर से, जब एक सतह समान हो तो हम इस फिगर में देख रहे हैं, यहाँ पर, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो सतह है पाँच, ये दो सतह हैं जिस पे समान अंक आया है पाँच। ये ज़रूरी नहीं कि स्थिति यही हो, ये पासे की स्थिति अलग भी हो सकती थी। महत्वपूर्ण चीज़ है कि अंक समान होने चाहिए। तो यहाँ पर ये अंक पाँच है, यहाँ पर भी ये अंक पाँच है। अब इसको करना कैसे है, हमें ये ज्ञात करना था कि चार के विपरीत सतह कौन सी है। तो देखिए चार यहाँ पर है, आ, तो इसके विपरीत, इसके पीछे वाली आ, साइड में जो हमें नहीं दिख रही है उस पर हमें ज्ञात करना है। तो इसका नियम क्या है, इसमें हम क्या करते हैं, जो आ, आपका उभयनिष्ठ अंक होता है, तो जो उभयनिष्ठ सतह है, जैसे आपकी पाँच है, तो पाँच पहले पासे को हम क्या लेते हैं, वहाँ से घड़ी की दिशा में हम नंबरों को लिखते हैं। तो जैसे यहाँ पाँच है आपका, ये यहाँ से हम शुरू करेंगे और यहाँ से हम घड़ी की दिशा में इस तरफ, घड़ी की दिशा में इस तरीके से हम क्या करें, अंकों को लिखना शुरू कर देंगे। तो पाँच यहाँ है, ये है, देखिए पाँच के बाद यहाँ पर क्या आ रहा है, पाँच के बाद आ रहा है यहाँ पर चार, तो हमने यहाँ पाँच के बाद चार आ रहा है, फिर उसके बाद अगला आ रहा है दो, पाँच के बाद यहाँ पर आ रहा है दो, इसको हमने लिख लिया। इसी तरीके से अब दूसरे पासे में देखें, दूसरे पासे में भी बिल्कुल हमें इसी तरीके से करना है। दूसरे पासे से घड़ी की दिशा में हमने क्या करना है, अंकों को लिखना है। तो हम देख रहे हैं कि घड़ी की दिशा में यहाँ पर क्या है, पाँच के बाद आ रहा है तीन। देखिए पाँच के बाद घड़ी की दिशा में अगर हम इस तरीके से बढ़ते हैं तो हम घड़ी की दिशा में देख रहे हैं कि घड़ी की दिशा में पाँच के बाद तीन आ रहा है, फिर उसके बाद आ रहा है आपका एक आ रहा है। तो इस तरीके से अब ये हमने फिगर आउट कर लिया है यहाँ पर। अब इस स्थिति में जब हम इतनी गणना कर लेते हैं तो उसके बाद हम ये देखते हैं कि जो हमने ये क्रम बनाया है तो जो भी हमें अंक चाहिए तो हमने चार के साथ हम देख रहे हैं कि चार के ठीक मिलता हुआ आ, उसी क्रम में उसी स्थान पर दूसरा अंक क्या है, तो हम देख रहे हैं चार के ठीक नीचे जो है वह तीन है। तो चार के विपरीत जो सतह हो जाएगी वह क्या हो जाएगी आपकी तीन हो जाएगी। तो इस तरीके से इस तरह के प्रश्नों को हल किया जाता है जब एक सतह समान होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और उदाहरण हम ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये भी जो है परीक्षा में इस तरह के प्रश्न प्रायः पूछे ही जाते हैं। और आगे बढ़ते हैं, इसमें देखते हैं कि नीचे एक पिंड की दो स्थितियाँ प्रदर्शित की गई हैं। एक डाइस के एक पासे की दो स्थितियाँ दी हुई हैं। अब यहाँ पर हमें क्या रहा है कि जब दो पेंदी में हो तो सबसे ऊपर क्या होगा, मतलब दो अगर नीचे की सतह पर है, यहाँ नीचे की सतह पर है या फिर यहाँ पर है, तो ऊपर वाला अंक क्या होगा, यहाँ का अंक क्या होगा, ये हमने देखना है। तो चलिए इसको भी समझते हैं। यहाँ विकल्प हमें दे रखे हैं छः, पाँच, चार और एक दे रखा है। चलिए इसके हल की तरफ बढ़ते हैं। अब ये फिगर है हमारे पास दोनों, और पहले पासे में हम क्या करते हैं, पहले पासे से घड़ी की दिशा में हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए जो यहाँ हम देख रहे हैं, यहाँ पर जो उभयनिष्ठ सतह है, दोनों ही पासों में जो एक समान अंक है वह है तीन। तो इसमें हम क्या करते हैं, यहाँ से हम चल रहे हैं, घड़ी की दिशा में हम चलेंगे इस तरीके से। तो हम पहले पासे में देख रहे हैं कि तीन के बाद क्या आ रहा है, छः आ रहा है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया तीन के बाद छः। फिर तीन के बाद क्या आ रहा है, चार आ रहा है। तो तीन के बाद यहाँ पर लिख दिया हमने चार। देखिए तो ये क्रम क्या हो गया, तीन के बाद है छः, छः के बाद है चार। अब हम दूसरे पासे में देखते हैं, दूसरे पासे में क्या है, दूसरे पासे से घड़ी की दिशा में हम बढ़ रहे हैं। तो तीन के बाद हम देख रहे हैं क्या आ रहा है, पाँच आ रहा है। तीन के बाद आ रहा है पाँच, पाँच के बाद आ रहा है दो। अब हमें अंक क्या चाहिए था, हमें ज्ञात करना था कि जब दो पेंदी में हो तले में हो पासे के, तो ऊपरी संख्या क्या होगी? तो देखिए दो के साथ आपका जोड़ा किसका बन रहा है, वह बन रहा है स्थिति के अनुसार चार। तो इसका मतलब है चार के विपरीत सतह क्या होगी, वो माफ क्षमा कीजिएगा, दो के विपरीत सतह क्या होगी, चार होगी। तो हमारा अभिष्ट उत्तर हो गया चार। तो सही विकल्प है आपका सी, सही विकल्प है चार। इस तरीके से हम इस तरह के प्रश्नों को हल करेंगे। चलिए अगली स्थिति की तरफ देखते हैं। स्थिति चार की हम बात कर रहे हैं, जब दो सतह समान हो। जब दो सतह अब समान होंगी तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं कंडीशन क्या होती है। जब एक पासे की कई स्थितियाँ दी गई हों और उनमें से किन्हीं दो स्थितियों में दो सतह समान या एक पासे की दो स्थितियाँ दी गई हों और उनमें दो सतह समान हो तो विपरीत सतहों को ज्ञात करने हेतु निम्न तरीके का प्रयोग किया जाता है। चलिए इसको उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण है आपका, एक पासे की दो स्थितियां दी हुई हैं, जब एक ऊपर हो, जब एक ऊपर होगा तो नीचे कौन सी संख्या होगी। चलिए देखिए ये फिगर है आपके, और यहाँ हमें विकल्प क्या दे रखा है, चार दे रखा है और तीन दे रखा है, दो दे रखा है, पाँच है और छः है। तो यहाँ पर क्या है, देखिए दो आ, हमें सतहें, स्थिति क्या थी हमारी कि जब दो सतहें समान हों तो उस स्थिति में क्या होगा। देखिए अब यहाँ पर हम देख रहे हैं फिगर में, हम यहाँ देख रहे हैं कि इस पासे के चार और छः, इस पहली स्थिति में चार और छः हमें दिख रहा है, दूसरी स्थिति में भी हम देख रहे हैं दूसरे पासे में यहाँ चार और छः है। तो यहाँ पर दो फलक जो हैं हमारे एक समान हैं। तो इस स्थिति में क्या होगा, चलिए इसको समझते हैं हल के द्वारा। हमने यहाँ पर फिगर बना लिया है उसी फिगर को, और हम यहाँ देख रहे हैं वही पहले की तरह ही कि चार और छः यहाँ पर क्या है, कॉमन है, और यहाँ पर भी क्या है, चार और छः उभयनिष्ठ है, कॉमन है। अब देखिए उभयनिष्ठ सतहें हमारी क्या है, चार और छः है। अब यहाँ पर अगर हम आ, वही काम करते हैं पहले जैसे हमने किया था पहले की स्थितियों में, आ, चार को हम ले रहे हैं, पहले चार को हमने ले लिया और चार को स्थिर रखकर हम क्या करते हैं, घड़ी की दिशा में इसको हल करते हुए चलते हैं। घड़ी की दिशा में हम क्या कर रहे हैं, हल करते हुए चल रहे हैं। तो हम देख रहे हैं कि चार के साथ साथ कौन सी दिशा, कौन कौन से अंक यहाँ पर सम्मिलित हैं। चार के साथ एक सम्मिलित है, चार के साथ छः सम्मिलित है। ठीक है, अब देखिए चार के साथ यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चार के साथ पाँच जो है वह संलग्न भुजा में ही है, तो चार के साथ पाँच भी कहीं ना कहीं सम्मिलित है। तो हमने इसे टूटी हुई रेखा से दिखा रखा है क्योंकि यह पहले चित्र से स्पष्ट नहीं है।
तो अब इसका मतलब क्या हुआ कि चार के विपरीत सतहें क्या हो सकती है, या तो दो होगी या तीन होगी, क्योंकि अगर हम इसको काउंटिंग करते हैं इनकी तो हमारे क्रम में क्या क्या था, वो एक आ रहा है, देखिए दो और तीन नहीं आ रहे हैं, फिर उसके बाद चार है, पाँच है और छः है, तो दो और तीन नहीं है, तो चार के विपरीत क्या हो सकता है, दो हो सकता है या तीन हो सकता है। हमने देखिए ज्ञात क्या करना है, हमने ये ज्ञात करना है कि एक के ऊपर, जब एक ऊपर होगा तो नीचे कौन सी संख्या होगी। तो हमने चार के विपरीत सतहें दो या तीन हमें ये स्पष्ट होती है। ऐसे ही हम छः को देखते हैं, छः के साथ साथ आपके क्या क्या भुजाएं जुड़ी हैं, छः के साथ एक जुड़ा हुआ है, छः के साथ चार जुड़ा हुआ है। देखिए पहले वाले चित्र से स्पष्ट है कि छः के साथ एक जुड़ा हुआ है और छः के साथ आपका चार भी जुड़ा हुआ है। तो अगर हम दूसरी फिगर को देखें तो दूसरी फिगर में हम देखते हैं कि चार के साथ पाँच भी संलग्न फलक के रूप में है, तो चार के साथ पाँच भी जुड़ा हुआ है एक तरीके से अप्रत्यक्ष रूप से। इन दोनों फिगरों को लेकर, दोनों चित्रों को लेकर हम देख सकते हैं कि चार छः के साथ पाँच भी जुड़ा हो सकता है। तो इसका मतलब है कि अगर हम यहाँ पर फिर से काउंटिंग करें या अंकों को ले लें क्रम से, एक है, दो और तीन नहीं है, चार है, पाँच है और छः है, तो छः के विपरीत सतहें अब क्या हो सकती हैं, दो या तीन होंगी। तो इसका मतलब है कि देखिए यहाँ पर अगर हम इसको पूरे का कंक्लूजन करें, अगर हम पूरे का निष्कर्ष निकालें कि चार और छः के विपरीत, चार के विपरीत या तो दो होगा या तीन होगा, ऐसे ही छः के विपरीत दो होगा या तीन होगा। तो अब इससे बचता क्या है, देखिए क्योंकि तीन ही विपरीत सतहें होती हैं एक पासे में, तो दो अगर मान लीजिए दो जो है वो आपका चार के विपरीत है, तो तीन जो है वो छः के विपरीत होगा, फिर उस स्थिति में तीन छः के विपरीत होगा। ऐसे ही अगर तीन आ, दो जो है आ, तीन जो है वह चार के विपरीत है, तो दो जो है वह छः के विपरीत होगा। तो इसका मतलब है कि एक के विपरीत सतह क्या बची अब, पाँच ही बची, क्योंकि दो जोड़े तो देखिए यहाँ पर आ चुके हैं हमारे विपरीत फलकों के दो जोड़े यहाँ आ चुके हैं, तो तीसरा ही जोड़ा होता है, एक, एक ही जोड़ा शेष रह गया, तो एक के विपरीत क्या होगा, पाँच ही होगा। और देखिए हम इसके अंत में क्या है, एक ट्रिक की भी बात करेंगे, वो हम आगे की अपनी वीडियोस में हम बात करेंगे कि वो ट्रिक क्या होती है। बहुत आसान हो जाता है उससे कभी-कभी सॉल्यूशन को ज्ञात करना। तो देखिए ये आपका एक के विपरीत हमने पाँच ज्ञात कर लिया। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो, हो जाता है, थोड़ा सा जटिल हो जाता है, तो इसको अगर हम सीधे सीधे हम बात करते हैं, चलिए इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ। इसको अगर हम सीधे सीधे बात करें तो एक बड़ा आसान सा तरीका हो जाता है, और वह ये हो जाता है कि और वो ये तरीका ये है कि देखिए यहाँ पर चार और छः हमारे उभयनिष्ठ दो सतहें हैं, चार और छः। तो यहाँ पर जो जो शेष आपके फलक बच रहे हैं, एक बच रहा है और पाँच बच रहा है, तो सीधे सीधे अगर हम ये कहें, ये तो समझने के लिए था, ये पूरा जो आपका कंटेंट था ये केवल समझने के लिए था कि हम इसको इस तरीके से कर सकते हैं। तो सीधे सीधे हम निष्कर्ष निकालें कि चार और छः अगर हमारे दो फलक अगर हमारे उभयनिष्ठ हैं, तो जो शेष बचे फलक हैं जो दो चित्रों में हमारे दिखाई दे रहे हैं, जैसे एक और पाँच इस स्थिति में, वो ही विपरीत फलक होते हैं, वही आपके क्या होते हैं, विपरीत फलक हो जाते हैं सीधे सीधे। चलिए इसको आ, एक और अन्य उदाहरण से समझते हैं। नीचे एक पासे की दो स्थितियाँ दी गई हैं, जब संख्या तीन नीचे हो तो ऊपर कौन सी संख्या होगी। तो देखिए इसको हम सीधे सीधे हम कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए पाँच है, यहाँ पर एक उभयनिष्ठ फलक है और यहाँ पर भी पाँच है। तो देखिए एक फलक जो है वो दोनों में उभयनिष्ठ है। ऐसे ही हम दूसरा देख लेते हैं, दूसरा फलक क्या है, दूसरा फलक है आपका दो जो पहले चित्र में है और दो ही क्या है दूसरे फलक में भी है। तो पिछले प्रश्न के आधार पे अगर हम इस सीधे बात करें तो जो शेष दो बचे आपके फलक हैं, जैसे तीन और चार, ये आपस में क्या होंगे, एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगे। तो विकल्प हमें प्रश्न क्या था कि तीन संख्या जब नीचे हो तो इसके ऊपर संख्या क्या होगी। अब हमें ये पता चल गया है कि चार और तीन जो हैं वो आपस में क्या है, एक दूसरे के विपरीत हैं, विपरीत फलक में होंगे। तो जब तीन नीचे होगा तो चार क्या होगा, ऊपर होगा। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा आपका आ, सी हो जाएगा। तो हम जिस ट्रिक की बात कर रहे थे दोस्तों, तो यह रही वह ट्रिक। देखिए आप प्रतियोगी परीक्षा में जाते हैं, वहाँ पर आपके साथ बहुत सारे इक्विपमेंट्स आप यूज़ करते हैं, पेंसिल है, इरेजर है, स्केल एक्सेट्रा अगर आपको ज़रूरत पड़ती है तो आप उसे भी ले जाते हैं। पर अगर आप इरेजर नहीं ले जाते हैं तो प्लीज़ आप इरेजर ज़रूर ले जाइए, क्योंकि पासे से संबंधित प्रश्न में आपको ये बहुत हेल्प करने वाला है। तो देखिए किस तरीके से हेल्प करेगा। कई बार ऐसा होता है कि प्रश्न इस तरीके से होते हैं, इमेजेस वगैरह दिए हमें सब कुछ आता है, पर कई बार क्या होता है वहाँ पर मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से हम में थोड़ा सा भ्रम हो जाता है। तो यहाँ पर आपको ये ट्रिक काफ़ी हेल्प करने वाली है। और वो ट्रिक क्या है, जैसे आपको कोई इमेज दी हुई है, उस इमेज की आप क्या करेंगे, मान लीजिए आपके पास एक पासा दिया हुआ है इस तरीके से, उसकी इमेज है, और आपने क्या करना है, इस ट्रिक को यूज़ करके इसको आप क्या कर सकते हैं, हल कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पर पिक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ। मान लीजिए पासे की एक इमेज दे रखी है, आपको यहाँ पर चार दिया हुआ है एक अंक, और यहाँ आपको दिया हुआ है तीन दिया हुआ है, और यहाँ पर मान लीजिए एक दिया हुआ है। तो आपने करना क्या है, आप सीधे सीधे अपना इरेजर उठाइए और देखिए ये कोई चीटिंग वगैरह किसी तरह से कुछ कंसिडर नहीं कर सकती है। This is just for your help. आप ज़रूरी नहीं है आप इसी पर डिपेंडेंट रहें, बट कहीं आपको अगर कोई परेशानी आती है तो ये इसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए जो आपको फेस दिख रहा है उसी फेस के अकॉर्डिंग आप अपना इरेजर लीजिए और उस तरीके से आप क्या करिए, यहाँ पर आप उन अंकों को लिख दीजिए। मान लीजिए यहाँ पर आपने चार लिख दिया, इस फेस पर आपने क्या किया, थ्री लिख दिया, और या इस वाले फेस पे आपने लिख दिया वन। अब जो दूसरी इमेज आपको दी होगी, आप क्या करिए, उसी के अकॉर्डिंग जो है दूसरे फेस पर जो बाकी तीन बचे हैं फेस, तो उस पर आप क्या करेंगे, जैसे मैं यहाँ फिर से चित्र बना दे रहा हूँ, तो इसमें आपको क्या होगा, थोड़ा सा कंसिडर करने में ईजी हो जाएगा। जैसे हमारे चार नंबर बचे हैं, पाँच बचा हुआ है हमारा, दो बचा हुआ है और छः बचा हुआ है। तो आप क्या कीजिए, उसके बाद फिर आप क्या करिए, अपने इरेजर को टर्न करिए और बाकी तीन फेसेस पर उसको इस पोजीशन में रखिए कि आपको बाकी ये नंबर ना दिखें। ये एक तीन, एक तीन और चार में से ये नंबर आपको कोई भी ना दिखे। आप इस तरीके से अपने इरेजर को सेट करिए और फिर उन नंबरों को लिख दीजिए। तो इस तरीके से क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि हाँ किस डाइस के पीछे कौन सा नंबर है। तो ये ट्रिक आपको हेल्प कर सकती है। हम ये नहीं कि दावा कर रहे कि ये बिल्कुल एग्जैक्ट फार्मूला है आपको करना है, बट ये कहीं ना कहीं आपको बहुत हेल्प कर सकता है। चार स्थितियों के बारे में हमने स्टडी कर लिया था। तो पांचवी स्थिति है कि जब कोई भी सतह समान ना हो, इस स्थिति में दो परिस्थितियाँ हो सकती हैं। पहली परिस्थिति है जब वह एक मानक पासा हो, और दूसरी स्थिति वह है जब वह एक मानक पासा ना हो। तो पहली स्थिति के बारे में हम बात करते हैं जब वह एक मानक पासा हो। तो चलिए इससे संबंधित एक प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, नीचे एक पासे की दो स्थितियां दी हुई हैं, सतह तीन के विपरीत सतह ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हमें दो पासे दे रखे हैं और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इनमें कोई भी चाहे ये जैसे एक है, ये पाँच है, ये तीन है आपका, और यहाँ ये दो है और ये चार है और ये छः है। तो हम देख रहे हैं इन दोनों ही पासों की स्थितियों में कोई भी अंक क्या है, कोई भी सतह समान नहीं है। तो हमने क्या करना है, तीन के विपरीत सतह को ज्ञात करना है कि इन चार विकल्पों में से कैसे होगा। तो चलिए देखते हैं कि इस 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 तरह के प्रश्न को हम किस तरीके से हल करेंगे। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पहली स्थिति यह है, दूसरी स्थिति यह है, और कोई भी फलक जो है, कोई भी सतह समान नहीं है। तो इस स्थिति में हम सबसे पहले हम क्या करते हैं, पहले ये जांच लेते हैं कि ये जो है अपनी तरफ से हम जांच लेंगे, क्योंकि प्रश्न में तो स्पष्ट नहीं होगा कि ये मानक पासा है या नहीं, तो उसमें हमें खुद स्वयं जांचना है कि ये मानक पासा है या नहीं। तो हम क्या करेंगे, सभी जो संलग्न फलक हैं, एडजेसेंट फेसेस जो हैं आपके, उनका हम सम करके देख लेते हैं, योग कर लेते हैं, क्योंकि हमें पता है कि मानक पासा में जो संलग्न फलक होते हैं उनका योग सात नहीं होना चाहिए। तो हम देखते हैं, देखिए यहाँ पर हमने पहले इसको देखा, ए, ए, एक और पाँच को हमने योग किया तो उसका देख योग जो है वो छः आ रहा है, पाँच और तीन का योग जो है आठ है, और तीन और एक का योग जो है वो चार है। तो हमने पहले पासे के तीनों फलकों को आपस में जोड़ के देख लिया और हम देख रहे हैं कि कोई भी योग जो है वह सात नहीं है। इसी तरीके से हम दूसरे पासे की तीनों अंकों को योग करके देख लेते हैं। दो और छः का योग है आठ, छः और चार का योग है दस और दो और चार का योग है छः। तो हम देख रहे हैं कि इन छः के छः योगों में से कि कोई भी योग जो है वो सात नहीं है। तो यह एक मानक पासा होने की संभावना पूरी पूरी है इसमें। तो हमें क्या ज्ञात करना था? हमें ज्ञात करना था कि तीन जो फलक है, तीन सतह जो है उसके विपरीत सतह पे कौन सा अंक होगा। तो यहाँ पर स्पष्ट है कि देखिए जो तीन है आपका, इसके जो विपरीत सतह होगी, चूँकि यहाँ पे मानक पासा होने की संभावना इसकी बहुत ज़्यादा है, तो लगभग लगभग ये मानक पासा ही है बल्कि, तो इसका जो विपरीत सतह होगी, विपरीत फलक जो होगा उसका और तीन का जो योग है वह क्या होगा, चार होगा। तो हम जाहिर सी बात है, हम समझ सक, यह स्पष्ट है कि तीन में हम अगर चार जोड़ देते हैं तो वह सात होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चार के तीन के विपरीत जो फलक है वह क्या होगा, चार होगा। तो इस आधार पर हमारा जो ए विकल्प है वह ए विकल्प जो कि चार है वह सही हो गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें देखते हैं कि हम और स्थिति क्या हो सकती है। दूसरी स्थिति के बारे में बात कर रहे हैं। अभी हम बात कर रहे हैं कि जब जो हमारे पासों की स्थितियाँ दी हैं उसमें कोई भी अंक समान ना हो। तो दूसरी स्थिति क्या हो सकती है? पहली स्थिति में तो पा, पा, पासा जो है वो मानक पासा हो सकता है और दूसरी स्थिति में वह ये हो सकता है कि वह मानक पासा ना हो। तो उस स्थिति को भी हमने समझना है। तो यहाँ पर एक उदाहरण से हम इसको देखते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है कि दो पासों की स्थितियाँ दे रखी हैं और सतह पाँच के विपरीत सतह को ज्ञात करना है। तो हम यहाँ विकल्प दिए हुए हैं, उसमें हमने उसके आधार पे हमने इसका चयन करना है। तो सबसे पहले वही जो हमने पिछले उदाहरण में किया था, हम क्या करेंगे, जो हमें पासे दिए हुए हैं उनके फलकों को योग, फलकों का योग करके हम ये ज्ञात कर लेते हैं कि क्या वह मानक पासा है, हो है या नहीं है। पहले हम ये जांच कर लेते हैं। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर पहली स्थिति जो है आपकी, पहली स्थिति पहली स्थिति में हम अंकों को जोड़ के देख ले रहे हैं। तो एक और पाँच का योग है वो है छः है, पाँच और दो का योग हम देख रहे हैं वो सात आ रहा है। तो यहीं पर हम देख रहे हैं कि यह पासा जो है, पहली ही स्थिति जो है वह सात आ रहा है, तो इसका मतलब ये मानक पासा तो नहीं हो सकता। अब चूंकि जो दूसरा आपका चित्र है ये उसी पासे का है, तो जब यहीं पर वह स्पष्ट हो गया कि वह सात आ रहा है तो हमें यह स्पष्ट हो गया है कि मानक पासा तो नहीं है। फिर भी हम क्या करते हैं, दूसरे फलक को भी आप जांच सकते हैं आ, अपनी आ, सुविधा के लिए कि तीन और छः का योग हम देख रहे हैं नौ है, और चार और छः का योग जो है वो दस है, और चार और तीन का योग पुनः हम देख रहे हैं कि सात है। तो यहाँ सात दो जगह पर आ रहा है। तो यह तो स्पष्ट हो चुका है कि यह एक मानक पासा नहीं है। तो इस स्थिति में क्या किया जाता है, तो यहाँ पर इस स्थिति में एक बिल्कुल नए तरीके से इसको आ, हल किया जाता है। और वह नियम क्या है, वह आधार क्या है, इसमें क्या करते हैं, जैसे हमें दोनों पासों की स्थिति दी हुई है, हमने क्या किया, दोनों पासों की स्थितियों को अच्छे से हम अध्ययन कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ऊपर पहले पासे की जो पहली स्थिति है, स्थिति पहली है, उसमें हम देख रहे हैं कि ऊपर का जो अंक है वह एक है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऊपर का जो अंक है वह तीन है। तो इन दोनों पासों की स्थितियों में ये जो अंक दे रखे हैं, तो यह जो अंक है यह ऊपर का फेस हुआ, यह अपर फेस हुआ, तो इसे हम यू से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यू से दिखा सकते हैं, अपर फेस हो गया। और ये पहले पासे की पहली स्थिति, पहली स्थिति में हम देखते हैं कि यह जहाँ दो बना हुआ है, यह क्या है, इस तरफ का फेस जो है वह राइट फेस कहलाता है, बायां दायां फलक आप कह सकते हैं या दायां दाई सतह कह सकते हैं। और दूसरी तरफ ये जो पाँच बना हुआ है यह बाईं सतह हुई, तो इसे लेफ्ट से आप शो कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर हम चार को राइट से शो करेंगे और छः जो है वह उसको एल लेफ्ट से हम शो करते हैं। तो यह एक तरीका है या मानक है कि जो इधर वाली आप इधर वाला जो फेस है उसे जो है हम दायां फलक कहते हैं या राइट फेस कहते हैं, और इधर वाली जो अंक है, इधर वाला जो फेस है उसे लेफ्ट फेस कहते हैं। ऊपर वाला फेस तो अपर फेस हो ही गया। तो इस स्थिति में करते क्या हैं, पहले चलिए मैं इसको क्लियर कर देता हूँ, इसको क्लियर कर लेते हैं फिर इस पर बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब ये काफ़ी इजी। अब इसमें रूल क्या है, रूल ये है कि जो ऊपर का फेस होता है, ऊपर के जो फेस होंगे वो आपके एक दूसरे के विपरीत फेस होंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि एक जो है वह तीन के विपरीत होगा। इसी तरीके से जो अंदर के फेस है दोनों स्थितियों में, मतलब पहली स्थिति में जो राइट फेस है, दूसरी स्थिति में जो लेफ्ट फेस है, जैसे यहाँ पर पहली स्थिति में जो राइट फेस है उस पर टू है अंकित और दूसरी स्थिति में जो लेफ्ट फेस है उस पर छः अंकित है। तो दो और छः जो हैं एक दूसरे के विपरीत दिशा में होंगे, मतलब विपरीत फलक होंगे। इसी तरीके से पहली स्थिति का जो लेफ्ट है जो कि पाँच है और दूसरी स्थिति का जो राइट है जो कि चार है, ये आपस में क्या हुए, विपरीत फलक हो गए। तो मैंने यहाँ पर इसे क्या कर रखा है, तीर के चिन्ह से भी दिखा रखा है, रेखा से। तो पाँच के विपरीत हम यहाँ देख रहे हैं कि पाँच के विपरीत जो फलक है वह क्या है, चार है। तो हमें क्या ज्ञात करना था कि पाँच के विपरीत फलक पे क्या होगा, तो सही विकल्प हो गया आपका बी चार। तो ये दूसरी स्थिति हो गई। ये दोनों स्थितियाँ किसके लिए थी कि जब पासे में कोई भी सतह समान ना हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि और क्या स्थितियाँ होती हैं। तो इसको एक हम उदाहरण से भी समझ लेते हैं फटाफट कि उदाहरण है एक है, एक पासे की छह सतहों पर हरा, नीला, लाल, पीला, नारंगी और सफ़ेद रंग है। ये हमें चित्र दिया हुआ है।
हमें यह ज्ञात करना है कि अगर ऊपर नीला रंग हो तो नीचे कौन सा रंग होगा। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि यह किस तरह का प्रश्न हो सकता है, इसकी संभावना क्या है। जो पासा जो बना हुआ है जिसपे छह फलके हैं, वह क्या संभावना। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि यह सफ़ेद है, नीला है, यहाँ सफ़ेद है तो हम देख रहे हैं इस तरफ दूसरे तरफ कोई भी सफ़ेद रंग नहीं है। इसी तरफ यहाँ नीला रंग है तो इधर कोई नीला रंग नहीं है, यहाँ हरा है तो इधर कोई हरा रंग नहीं है। इसी तरीके से यहाँ नारंगी है तो पहले उसमें नारंगी नहीं है, यहाँ लाल है तो यहाँ लाल, तो यह स्पष्ट है कि दोनों में ही कोई भी सतह समान नहीं है। तो हम यहाँ पर ये स्पष्ट हो गया है कि यह दूसरी स्थिति है। तो हमने यहाँ देखना है कि जब नीला रंग ऊपर होगा तो नीचे कौन सा रंग होगा। तो एक तरीके से हमने क्या ज्ञात करना है कि नीले रंग के विपरीत सतह पर कौन सा रंग होगा, ये हमने ज्ञात करना है। तो चलिए इसको हम देखते हैं। नियम आ, वही रहेगा, सफ़ेद जो है वह नारंगी के विपरीत होगा, जैसे हमने अभी इसके नियम को पीछे समझा। दूसरा, यहाँ नीला नीली जो सतह है, पहली आ, पासे की पहली स्थिति का जो दायां भाग है वह पासे दूसरे पासे की स्थिति के बाएं भाग से क्या होगा, एक दूसरे के विपरीत होगा। इसी तरीके से जो हरा है वह किससे संलग्न होगा, वह पीले से संलग्न होगा, पीले के विपरीत होगा। तो हमने क्या करना है, नीला ज्ञात करना है। तो हम देख रहे हैं कि नीला रंग यहाँ पर है, तो नीला रंग, नीले रंग वाली सतह के विपरीत सतह क्या होगी, इसके ठीक सामने वाली दूसरे लाल होगी। तो हमारा सही विकल्प हो जाएगा विकल्प सी, लाल रंग। तो सही इसका उत्तर हो गया लाल रंग। तो इस तरीके से हम इसको अभ्यास द्वारा समझ सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की स्थितियां देखते हैं कि और क्या स्थितियां इस पासे में संभव होती हैं। अब जो है एक विशेष तरह का आ, इस तरह के प्रश्न काफ़ी कई बार पूछ लिए जाते हैं। यह है प्रसारित पासा, जिसे ओपन डाइस कहते हैं। तो पहले इसको समझते हैं कि ये प्रसारित पासा या ओपन डाइस है क्या। तो कई बार क्या होता है, हमें इस तरह की स्थितियां दी होती हैं प्रश्न में और उससे संबंधित हमें प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसके नियम को, इस पर, इसके नियम पर हम थोड़ा सी बात कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर पहला जो चित्र है, पहले चित्र में हम यह स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि तीन है, दो, छः, चार, छः, एक और पाँच हैं। इस तरीके से यहाँ पर छः अंक दे रखे हैं। तो एक से लेकर छः अंक इस प्रसारित पासे पर हैं इस पर। तो यहाँ पर नियम क्या है कि यहाँ पर क्या है नियम कि एक एक अंक छोड़कर जो अंक स्थित होते हैं, जैसे यहाँ यहाँ हम देख सकते हैं कि दो के बाद अगला अंक है चार, चार के बाद क्या है छः है। तो इसका मतलब है दो के विपरीत जो फलक होगा वह छः होगा। तो इस तरीके से दो और छः आपस में क्या है, कनेक्ट हैं, जुड़े हुए हैं। इसी तरीके से चार के बाद हम देख रहे हैं छः है और उसके बाद एक है, तो इसके बाद इसका मतलब है कि चार जो है वह एक से जुड़ा हुआ है। अब बची दो सतहें, एक तो तीन बचा और पाँच बचा। तो तीन और पाँच स्वाभाविक रूप से, क्योंकि किसी भी पासे में केवल तीन विपरीत सतहें होती हैं, तीन विपरीत सतहों का मतलब हो गया कुल छः सतहें। तो इसका मतलब है तीन और पाँच आपस में विपरीत होंगे। तो यहाँ पर यहाँ स्पष्ट भी है, दो के विपरीत छः है, चार के विपरीत एक है और तीन के विपरीत पाँच है। इसी तरीके से दूसरे चित्र में हम देख सकते हैं कि एक के विपरीत जो अंक है वह क्या है, प्रसारित पासे में वह पाँच है, क्योंकि यह एक क्रम को छोड़कर एक के बाद तीन है फिर पाँच आया। इसी तरीके से तीन की अगर हम बात करें तो इसके बाद पाँच के बाद आपका छः आ रहा है, तो दूसरा तीन से जुड़ा हुआ अंक क्या है, छः है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं एक के विपरीत क्या है, पाँच है, तीन के विपरीत क्या है, छः है, और चार के विपरीत स्वतः ही फिर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, क्योंकि जो बचे हुए बचे हुए अंक होते हैं वह स्वतः ही क्या होते हैं, एक दूसरे की विपरीत सतहें हो जाती हैं। तो ये ऐसे तीसरे में हम देख सकते हैं, अब यह स्पष्ट है कि दो जो है वह छः से जुड़ा हुआ है, एक जो है वह पाँच से जुड़ा हुआ है और चार जो है वह तीन से जुड़ा हुआ है, विपरीत है एक दूसरे के। और चौथे प्रश्न में, चौथे भाग में भी हम देख सकते हैं कि एक के विपरीत जो फलक है वह पाँच है, दो के विपरीत जो फलक है वह तीन है और चार के विपरीत जो फलक है वह स्वतः ही छः हो जाएगा। तो नियम वही है कि एक एक अंक छोड़कर जो अंक आएंगे, जो सतहें आएंगी, वो एक दूसरे के विपरीत होंगी। तो चलिए इससे संबंधित प्रश्न करते हैं हम। तो इसको उदाहरण से देखते हैं। उदाहरण है कि नीचे एक पासे का प्रसारित चित्र दिया हुआ, विकल्पों में दिए गए चार पासों में से किस पासे का यह प्रसारित चित्र है। तो देखिए हमें यहाँ प्रसारित चित्र दिया हुआ है और हमें यहाँ प्रश्न उत्तर आकृतियों में हमें दे रखे हैं चार बंद पासे दिए हुए हैं। तो ये तो खुला पासा है और ये क्या है, बंद पासे हैं। तो इस स्थिति में हम कैसे करेंगे, चलिए इसको, इसके हल को देखते हैं। तो हमा, हमारे पास जो खुला पासा था या ओपन डाइस था वो क्या था, वह ये, ये था। तो इसमें अगर हम यहाँ पर संबंध देखें तो दो जो है वह किससे संबंधित है, तीन से, क्योंकि यहाँ दो के बाद एक आ रहा है और इसको एक को छोड़कर फिर तीन आ रहा है, तो इसका मतलब दो जो है वह तीन से संबंधित है। इसी तरीके से एक जो है वह किससे संबंधित है आपका, क्योंकि एक को छोड़कर फिर पाँच आ रहा है, तो एक जो है वो पाँच से संबंधित है। अब तो जाहिर सी बात है फिर चार जो है वह किससे संबंधित हो जाएगा, छः से संबंधित हो जाएगा। तो इस तरीके से तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दो के विपरीत है आपका तीन, एक के विपरीत है पाँच और फिर चार बचा, चार के विपरीत है आपका छः। तो यहाँ पर आप उत्तर आकृतियों में देखते हैं और उत्तर आकृतियों में से सही आकृति छांटने का आ, सही तरीका क्या होगा। अब हम देख लेते हैं कि दो हमने यहाँ देखा कि दो और तीन आपस में विपरीत फलक हैं और अगर हम पहले विकल्प उत्तर आकृति में देखें तो हम देख रहे हैं कि दो और तीन जो है वो संलग्न फलक हैं। तो इसका मतलब है चूँकि दो और तीन विपरीत फलक हैं तो दो और तीन संलग्न फलक तो हो नहीं सकते, तो इसका मतलब है पहला विकल्प आपका सही नहीं हो सकता। उसी तरीके से हम आ, आगे बढ़ें अगर दूसरे उसमें दूसरे उत्तर आकृति में तो हम देख रहे हैं कि चार और छः जो है वहाँ संलग्न फलक एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और जबकि यहाँ पर क्या है चार और छः विपरीत फलक होने चाहिए, तो इसका मतलब है दूसरा विकल्प भी आपका सही नहीं हो सकता। तीसरे में हम देखते हैं, तीसरे विकल्प में हम देख रहे हैं कि एक और पाँच संलग्न फलक हैं, एक और पाँच आपके संलग्न फलक हैं, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक और पाँच विपरीत फलक होने चाहिए, पर यहाँ पर जो है संलग्न फलक है, तो इसका मतलब है सी विकल्प भी सही नहीं हो सकता। तो अब स्वतः ही बात है कि डी आपका सही विकल्प होगा, पर फिर भी हम इसको जांच लेते हैं कि यह भी सही उत्तर है या नहीं। तो देखते हैं हम यहाँ पर हमारे संलग्न फलक क्या है, दो और चार है, तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर दो और चार कोई भी जो है विपरीत फलक का जोड़ा नहीं है, तो इसका मतलब यह संभव हो सकता है। इसी तरीके से हम देख रहे हैं दो और एक है, तो दो और एक भी विपरीत फलक नहीं है, तो इसका मतलब है यह आपका सही विकल्प है। तो सही विकल्प हो गया आपका डी। तो इस तरह से इस इस तरह के प्रश्नों को हम हल करते हैं। चलिए अगला जो प्रश्न है वह है दिए गए प्रसार चित्र से घन या पासा बनाने पर वह दिए गए पासों में से किस विकल्प सा दिखाई देगा। तो हमारी प्रश्न आकृति ये दी हुई है और उत्तर आकृतियाँ हमारी बंद पासों के रूप में है। तो प्रश्न आकृति है खुले पासे के रूप में, बंद आकृति है जो वह उत्तर आकृति है वो बंद पासे के रूप में है। चलिए इसके हल की तरफ बढ़ते हैं। तो वही नियम वही है, ये है हमारा खुला पासा है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि ए हम देख रहे हैं वह किससे संबंधित है, डी। तो ए के विपरीत जो फलक है वह क्या है, डी है। ए के विपरीत है डी। इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि बी के बाद एक छोड़कर क्या है, एफ है। तो बी के विपरीत जो फलक है वह क्या है, एफ है। तो हमें विपरीत फलकों के दो जोड़े मिल चुके हैं। अब तीसरा जो स्वतः ही बचा है, अब हमारा सी बचा हुआ है, तो इसका मतलब है सी और यहाँ पर ई बचा हुआ है, तो सी के विपरीत फलक होगा आपका ई हो जाएगा। तो चलिए इस आधार पे, इन विपरीत फलकों के आधार पर हम उत्तर आकृतियों को जांच लेते हैं। तो चलिए यहाँ देखते हैं, हम हम देख रहे हैं कि पहले पहली आकृति में ए और सी जो है वो संलग्न आकृतियाँ हैं, संलग्न फेसेस हैं। तो हम देख रहे हैं कि ए और सी कहीं पर भी विपरीत फलक नहीं है, तो यह एक संभावना है। इसी तरीके से हम देख रहे हैं ए और बी, ये भी आपस में विपरीत फलक नहीं है, तो ये संलग्न हो सकते हैं, तो यह संभावना है। तो इसको परंतु हमें आगे भी जांचने हुए कि आगे यह संभव है या नहीं। इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर बी है और यहाँ पर एफ है, जो कि संलग्न फलक हैं, परंतु जो हमने निष्कर्ष निकाला था उसके आधार पर जो है बी और एफ विपरीत फलक होने चाहिए, तो इसका मतलब है यह उत्तर नहीं हो सकता। आगे देखते हैं सी और हम देख रहे हैं सी और ई, ये आपस में संलग्न फलक हैं, पर जो निष्कर्ष निकला है हमारे प्रश्न आकृति से वह विपरीत होने चाहिए, तो यह भी संभव नहीं है क्योंकि ये संलग्न फलक हैं। अब जो डी विकल्प है उसको भी जांचते हैं। इसमें देखते हैं हम फिर से सी और ई हम देख रहे हैं कि वो क्या है, संलग्न फलक है, तो जो निष्कर्ष यहाँ से निकला था हमारा उसके आधार पर यह भी नहीं हो सकता। तो हमारा जो सही विकल्प है वह ए ही है, जो हमें शुरू में ही प्राप्त हो गया था। परंतु इस इस तरह की स्थिति में भी हमें क्या हुआ, अन्य उत्तरों को अवश्य जांचना हुआ कि कई बार क्या होता है त्रुटिवश अन्य विकल्प भी हो सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उदाहरण जो है अगला उदाहरण है वह कहता है कि नीचे एक पास से x की तीन स्थितियां दी गई हैं। तो हमें यहाँ तीन स्थितियां दी हुई हैं प्रश्न आकृति में, जिस पर ए से लेकर एफ तक अंक लेटर अंकित हैं। जो अक्षर हैं वह ए से लेकर A B C D E F छः अंक अंकित हैं इन प्रश्न आकृति में। तो विकल्पों में दिए गए चार प्रसारित चित्रों में से कौन सा प्रसारित चित्र दिए गए पासे एक्स का है? तो ये एक्स पासा है, इसकी तीन स्थितियां दी हुई हैं हमें, और हमने देखना है कि इस पासे का अगर हम विस्तार करते हैं तो इन चारों विस्तारों में से, विकल्पों में से कौन सा विस्तार सही होगा। तो चलिए इस तरह के प्रश्नों को करने का तरीका देखते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि पहला जो हमें एक्स पासे की जो पहले की दो स्थितियां दी हुई हैं वो क्या दी हुई हैं, ये दी हुई हैं। तो यहाँ पर देखिए शुरू में हमने अभी तक जितना भी सीखा है उसके नियमों का हर जगह हमें क्या करना है, आ, उसकी जांच या उसको देखना है कि वह लागू हो रहा है नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि पहली स्थिति में, पासे की पहली स्थिति में हम देख रहे हैं कि यहाँ सी फलक है और पासे की दूसरी स्थिति में भी क्या है, सी फलक है। तो हम देख रहे हैं कि ये जो फलक है सी, वह क्या है, उभयनिष्ठ है। तो इस स्थिति में क्या करते हैं, इसका मतलब है कि पासों की दो पासे की दो स्थितियों में एक फलक समान है। तो उस स्थिति में हम क्या करते थे, हमने आ, सीखा था पहले कि प्रथम स्थिति में घड़ी की दिशा में हम क्या करते हैं, जो उभयनिष्ठ फलक हुआ उससे क्या करते हैं, हम घड़ी की दिशा में चलते हैं और चलते हुए चीज़ों को या लेटरों को या अंकों को हम लिखते रहते हैं। तो हम सी से क्या करेंगे, घड़ी की दिशा में इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। तो सी के बाद हम देख रहे हैं कि बी आ रहा है, तो सी के बाद आपका क्या हो गया, बी हो गया। फिर बी के बाद अगला क्या है, अगला है ए, तो बी के बाद आ गया आपका ए आ गया। इसी तरीके से घड़ी की दूसरी स्थिति में हम क्या करेंगे, सी यहाँ पर है तो सी के बाद हम घड़ी की दिशा में ही हमने चलना होता है या नियम है, तो घड़ी की दिशा में चलेंगे तो सी के बाद आ जाएगा डी और फिर डी के बाद आ जाएगा ई आ जाएगा। तो इस स्थिति में हमें पता है कि जो उभयनिष्ठ फलक होता है इसके बाद जो आपके फलकों के जोड़े बन रहे हैं वो ही क्या होते हैं, आपस में विपरीत फलक होते हैं। तो इस आधार पे क्या हो जाएगा, बी और डी हमारे विपरीत फलक हो गए, ए और ई आपके विपरीत फलक हो गए। तो अब दो फलक बचे हैं, एक तो सी बचा है और एफ बचा है, तो वह स्वतः ही क्या होगा, आपस में विपरीत फलक हो जाएंगी। तो चलिए देखते हैं। तो हमने अभी क्या हुआ, जो बंद आकृति थी हमारी पास है कि उसको हमने निष्कर्ष निकाल के ये हमने निष्कर्ष प्राप्त कर लिया कि ये ये आपकी विपरीत फलक हैं, तीन विपरीत फलकों के तीन जोड़े हैं। अब उत्तर आकृतियों में देखते हैं कि क्या यह संभव है या नहीं। तो इसमें देखते हैं हम कि पहली ही आकृति में हम देख रहे हैं कि बी और डी जो है वह बिल्कुल जुड़े हुए हैं, संलग्न फलक हैं। तो इसका मतलब है, और जो हमारा निष्कर्ष निकला था बी और डी क्या होने चाहिए थे, आपके विपरीत फलक होने चाहिए थे, परंतु यहाँ संलग्न फलक हैं, तो इसका मतलब है ए विकल्प हमारा सही नहीं हो सकता। आगे देखते हैं, जो हमें विपरीत फलक हैं इसमें से हम देख लेते हैं कि क्या इसमें से कोई संभव हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं है तो वह हमें क्या करना है, आ, उसकी जांच कर लेनी है। देखिए ए और सी, देखिए यहाँ पर विपरीत फलक होंगे, तो ए और सी विपरीत फलक होंगे, और ये हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ए और सी आपके विपरीत फलक नहीं है। अन्य चीज़ों की भी जांच कर लेते हैं हम। हम देख रहे हैं कि बी और डी आपके विपरीत फलक होने चाहिए, तो यह तो सही है, परंतु यहाँ पर जो हमारा आ रहा है कि ए और सी आपके क्या होने चाहिए, विपरीत फलक होने चाहिए, तो ए और सी भी आपके, ए और सी विपरीत फलक तो नहीं है, तो इसी आधार पे यह क्या हो जाएगा, यह आपका गलत हो जाएगा। तो यह विकल्प भी सही नहीं हो सकता। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं हम कि ए और ई आपके जो है विपरीत फलक हैं। तो देखिए यहाँ पर ए और ई विपरीत फलक है। इसी तरीके से हम देख रहे हैं कि बी और डी आपका विपरीत फलक हैं, तो बी और डी भी आपके विपरीत फलक हैं। अब तीसरा जो युग्म बचा वो क्या है, एफ और सी का। तो यहाँ पर एफ और सी ये भी क्या है, विपरीत फलक हैं।
इस अपने उत्तर के के प्रति निश्चिंत होने से पहले हमने अंतिम विकल्प भी जांच लेना हुआ है कि क्या हुआ सही हो सकता है या नहीं हो सकता। तो यहाँ हम देखते हैं कि ए और ई आपके क्या हैं, विपरीत फलक हैं, और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बी और एफ आपके विपरीत फलक हैं। तो देखिए बी और एफ तो विपरीत फलक हो नहीं सकते, तो इसका मतलब यह विकल्प आपका सही नहीं है। तो हम देख रहे हैं कि कुल मिला के चारों विकल्पों में तीनों विकल्प गलत हैं, केवल सी विकल्प ही है आपका जो सही है। तो इसका मतलब है कि जो हमें प्रश्न आकृति में बंद पासा दिया हुआ था उसका विस्तार क्या है, सी के रूप में है। तो सही विस्तार क्या है उसका, सी है। तो इस तरह के से इस तरह के इस प्रश्नों को हम हल करेंगे। चलिए अब अगली जो स्थिति आती है वह आती है कि पासे की प्रसारित सतहें। तो इससे संबंधित कुछ नई चीज़ें हैं जिसमें हम बात करते हैं, और वो क्या है इसको उदाहरण से देखते हैं हम। तो उदाहरण है, नीचे एक पासे की तीन स्थितियां दी गई हैं और स्थिति तीन में प्रश्न चिन्ह के स्थान पे कौन सा अक्षर आएगा। तो ये एक बिल्कुल नया तरह नई तरह का नए तरह का प्रश्न है, जो इस तरह के प्रश्न भी जाहिर सी बात है पूछ लिए जाते हैं और उसके लिए भी हमने क्या करना है, वह तैयारी करनी है। तो चलिए इस पे बात करते हैं इसके हल पर। तो ये हमारी तीन स्थितियां हैं हमें दी हुई हैं, जो कि तो हम क्या करेंगे यहाँ पर अब पासे का विस्तार करते हुए हम इसको सीखेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा पहले पासे की पहली स्थिति से हम चलते हैं, तो आप हमारा पहली स्थिति में ए फलक जो है वो यह है। इसके बाद हम देख रहे हैं कि इसके ऊपर इससे संलग्न फलक में क्या है, एफ है, और उसके बगल में जो है वह क्या है, डी है। तो इसको जब हम क्या करेंगे, छह फलकों का अगर हम विस्तार कर देंगे तो उसको इस तरीके से लिख लेंगे। ए हमने यहाँ पर लिख दिया, मध्य में लिख दिया। आप उसको अन्य जगह से भी प्रसार कर सकते हैं, पर जो सुविधाजनक स्थिति रहती है वो इस तरीके से रहती है। और उसके इस तरफ आपने क्या कर दिया, ऊपर की तरफ एफ दिखा दिया और यहाँ पर क्या दिखा दिया, डी दिखा दिया। तो उसमें नियम क्या बनता है, तरीका क्या बनता है कि ए हो गया आपका ए, इसके आपने इस दिशा में क्या कर दिया, जो फलक है उसके अंक को या लेटर को आपने यहाँ दर्शा दिया। उसके बाद इस तरफ जो है आपने क्या किया, दूसरा लेटर या अंक आपने दर्शा दिया। तो इस तरीके से जो है अंकों को या लेटरों को दिखाया जाता है। दूसरी स्थिति में फिर हम देखते हैं कि ए के बाद आपका क्या दिख रहा है, दूसरी स्थिति में बी है और फिर क्या है, सी है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए इसको भी हम ऐसे ही दिखा सकते हैं। बी ए के ऊपर है आपका बी है यहाँ पर, और उसकी दूसरी स्थिति में क्या है, सी है।
तो इसे अब यहाँ पर देखिए, ये ऊपर वाली स्थिति, ये वाली स्थिति जो है और ये वाली स्थिति, ये क्या हो, एक दूसरे के समान आ रही है। तो इसमें करते क्या है, अब इसी स्थिति में तो हम दूसरे चित्र में रख नहीं सकते, तो हम इसको क्या करते हैं, घड़ी की दिशा में घुमाते हैं। घड़ी की दिशा में हम इस तरीके से घुमाएंगे इस दिशा में, तो क्या स्थिति हमारे पास आ जाएगी, ए बी जो घूमकर जो है वह नीचे की तरफ आ जाएगा घड़ी की दिशा में। इसका, इसको समझने का सही तरीका क्या हो, हो सकता है कि आप क्या करें, इसको एक कॉपी पर इस तरीके से लिख लें और उसको पूरी कॉपी को आप घुमा के देखेंगे, तो आप घुमा के देखेंगे तो आप इस स्थिति को पाएंगे। तो यही स्थिति हमने क्या किया, यहाँ पर हमने दर्शा दी। उसके आधार पर बी यहाँ पर हो गया और सी जो है आपका इस दिशा में हो जाएगा। तो देखिए हमने पासे के पांच फलकों को दिखा दिया। आप जो हमारे पास अक्षर बचे हैं, लेटर बचे हैं, ए हमारे पास है, देखिए बी है, सी है, डी है और ई नहीं है। तो ई जाहिर सी बात है कि अगले उसमें क्या होगा, यहाँ पर नीचे होगा, तो हमने ई को यहाँ दर्शा दिया। तो इस तरीके से हमने, हमें जो है पासे का प्रसारित रूप मिल चुका है। अब प्रश्न ये था कि पहली स्थिति, तीसरी स्थिति में जो ये प्रश्न का चिन्ह है, यहाँ पर कौन सा अक्षर आएगा। तो देखिए अगर हम इस जो हमें ये प्रसारित हमारे पास पासे की आकृति आ गई है, तो इसमें अगर हम देखें तो ए यहाँ पर है, ए है, ए के ऊपर की तरफ इस दिशा में आपका एफ है और इस दिशा में आपका डी है। तो ये आपका क्या है, इस आधार पे क्या होने चाहिए, अक्षर होने चाहिए। तो यही स्थिति हम देख रहे हैं कि यहाँ पर प्रश्न आकृति में है। तो इसका मतलब है यहाँ जो आपकी ये प्रश्न आकृति है, यहाँ पर इस प्रश्न आकृति से संबंधित, तो यहाँ इसकी और अगर हम इसकी तुलना करते हैं, इन दोनों की अगर हम तुलना करते हैं तो प्रश्न के चिन्ह पर क्या आना चाहिए, एफ आना चाहिए। तो यहाँ पर सही विकल्प हो गया एफ। तो यहाँ पर क्या होगा, प्रश्न आकृति में एफ दिया होगा। अब देखिए इसको, हालांकि ये प्रश्न ऐसा है, इसको हम थोड़ा सा अगर हम विचार करेंगे, विचार करके हम इसको सीधे हम देख सकते हैं। हम देख रहे हैं अगर हम पहली स्थिति को देखें और दूसरी स्थिति को देखें, अगर हम पहले मैं इसको मिटा देता हूँ ताकि थोड़ा सा क्या हो जाए, ये सरल हो जाए समझने में। अब हम इस, इस इन स्थितियों को देखते हैं अगर हम, तो पहली स्थिति को अगर हम देखें और जो है हम तीसरी स्थिति को देखें, तो देखिए ए की स्थिति वही है जो यहाँ पर है और डी की स्थिति वही है जो तीसरी स्थिति में है। तो यह स्पष्ट है कि यहाँ ऊपर वाली सतह पर क्या होगा, यही अक्षर होगा, एफ होगा। तो सीधे भी निकल सकता है, परंतु जब हम नियम से इसको समझ लग सकते हैं, जरूरी नहीं है कि क्योंकि क्योंकि ज़रूरी नहीं है प्रश्न में आपको इस तरह की सुविधाजनक स्थिति मिल जाए, तो हमें हर चीज़ के लिए तैयार रहना होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और उदाहरण इसको देखते हैं। नीचे एक पासे की तीन स्थितियाँ दी गई हैं, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। तो प्रश्न चिन्ह देखिए यहाँ पर है और हमें ये चार विकल्प दे रखे हैं, इन चार विकल्पों में से हमें सही विकल्प का चयन करना है। तो चलिए इसका हल देखते हैं। तो हमारे पास ये है प्रश्न आकृति की में पासे की तीन स्थितियाँ हैं। देखिए तो ये हमारे पास क्या आ गया, पहली स्थिति और दूसरी स्थिति। तो पहली स्थिति और दूसरी स्थिति में हम देख रहे हैं, पहली स्थिति के आधार पर अगर हम देखें तो चार के ऊपर की तरफ जो है वह एक स्थित है और चार के बाईं तरफ जो है वह छः स्थित है। ठीक है, तो इसको अगर हम क्या करेंगे, घड़ी की दिशा में घुमा लेंगे। घड़ी की दिशा में अगर हम घुमा लेंगे तो हमारे पास स्थिति क्या बन जाएगी, इस तरीके से हमारे पास स्थिति बन जाएगी। तो हमने इसको यहाँ पर क्या कर दिया, यहाँ पर हमने पांच खाने लेकर उसमें इन इस स्थिति को हमने क्या किया, यहाँ पर हमने खाने में दर्शा दिया। चार ये हो गया आपका, छः ऊपर आ जाएगा और एक यहाँ आ जाएगा। अब दूसरी आकृति से देखते हैं, दूसरी आकृति से हमें क्या प्राप्त होता है कि हम देख रहे हैं यहाँ पर चार यहाँ पर है, चार है और उसके ऊपर जो है तीन है और बगल में दो है। तो हम यहाँ पर इस तरीके से हम दिशा दे सकते हैं कि चार के ऊपर तीन है और चार के दाईं तरफ जो है वो दो है। तो इस स्थिति में क्या करेंगे अब हम, अब हम इसको वही करेंगे कि इसको घड़ी की दिशा में अगर हम घुमा देंगे तो हमारे पास स्थिति क्या बनेगी, चार यह है हमारे पास और जो तीन है वह घूम के घड़ी की दिशा से क्या हो जाएगा, यहाँ नीचे की तरफ आ जाएगा, और जो दो है यह घूम के क्या हो जाएगा, आपका बाईं तरफ आ जाएगा चार के, तो इस स्थिति में आ जाएगा। तो देखिए ये वाली जो स्थिति है हमने यहाँ पर हमने उसी स्थिति के अनुसार हमने यहाँ अंकों को लिख दिया। चार के नीचे तीन आ गया और चार के नीचे आपका दो आ गया। उसके बाद देखते हैं जो तीसरी स्थिति है, तीसरी स्थिति ये रही है आपकी। इसमें क्या है, तीन के ऊपर चार है और तीन के दाईं तरफ आपका प्रश्न चिन्ह है। तो इसको आप इस तरीके से देख सकते हैं। तो पहले तो हम यहाँ बात कर लेते हैं कि ये जो हमें पांच स्थितियाँ प्राप्त हो गई हैं, पांच अंक हमें यहाँ प्राप्त हो गए हैं। तो इसके आधार पे हमने क्या किया, यहाँ पर छः के छः फलकों को दिखाकर अंकों को स्थापित कर लिया हमने। तो छः यहाँ आ गया, चार ये आ गया, एक ये आ गया, तीन ये आ गया, वो क्षमा कीजिएगा, दो ये आ गया, तीन ये आ गया। तो जो अब हम अंक देख रहे हैं कौन सा अंक बचा है, एक है, दो है, तीन है, चार है, तो पाँच नहीं है। तो पाँच स्वतः ही क्या हो जाएगा, अंतिम स्थान पर आ जाएगा। तो पाँच यहाँ आ गया। अब हमें स्थिति किसकी ज्ञात करनी थी कि तीन आ, इस प्रश्न आकृति में हमें देखना है तीन और चार दे रखे हैं और यहाँ पर अज्ञात अंक पूछा है। तो अज्ञात अंक पर क्या होगा अंक, वह हमने ज्ञात करना। तो उसकी स्थिति हम यहाँ पर जो हमारे पास उत्तर आकृति आई है इससे हम ज्ञात करेंगे। तो हम देख रहे हैं कि चार के ऊपर तीन है और तीन के बगल में क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर जो ये फलक है तो चार के ऊपर तो तीन हो ही गया, ठीक है, वो हमें जो तीसरी आकृति दे रखी है उसमें दिया हुआ है और चार के बगल में गया हुआ। तो इसको समझने का तरीका क्या होता है, यहाँ पर जो आपका जो हमारी उत्तर आकृति है जिसमें एक है, यह स्थान जो है वह क्या होता है, परिवर्तनशील होता है। तो एक जो है ऊपर की तरफ छः के आ, के दाईं तरफ भी आ सकता है, एक जो है वो तीन के दाईं तरफ भी आ सकता है, यहाँ पर भी आ सकता है, और यह खिसक कर यहाँ पर भी आ सकता है। तो ये स्थान जो है वो परिवर्तनशील होते हैं और यही नियम जो होता है यहाँ दो पर भी लागू होता है। यह छः के बगल में भी हो सकता है और यह क्या होता है तीन की तरफ भी हो सकता है या पाँच की तरफ भी हो सकता है। तो एक को हम यहाँ पर ना मानकर यहाँ पर हम स्थापित क्या कर सकते हैं या स्थानांतरित कर सकते हैं। तो उस स्थिति में हमारी जो स्थिति हो जाएगी वो ये हो जाएगी तीन के ऊपर चार और तीन के दाईं तरफ एक। तो प्रश्न चिन्ह में जो सही आ, प्रश्न चिन्ह के में जो सही अंक होगा वह क्या होगा, आपका एक होगा। तो इस तरीके से हमारा जो है सी विकल्प जो है वह हमारा सही हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, हमारा एक आ जाएगा प्रश्न चिन्ह के स्थान पर। चलिए तो thank you so much for being with us friends. और अंत में हम बात करें कि ये हमारे चैनल का व्हाट्सएप नंबर है, तो आप हमारी वीडियो से संबंधित जो पीडीएफ है आप इस व्हाट्सएप नंबर से जुड़कर पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। और साथ ही क्या कर सकते हैं, हम क्या करेंगे इस व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए आप लोगों को निःशुल्क जो है वह अभ्यास के प्रश्न भी आपको इसमें मिल जाएंगे।